किसान भाईयों नमस्कार आर्पी की तक्निकी खेती में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं आलू में लगने वाले प्रमुक रोगों के बारे में कि रोग करसे करसे लगते हैं रोग कम लगते हैं उसके लिए क्या उप्चार है आज इसी सब के बारे में सर्चा करन अभी आप देख रहे होंगे कि जिस तरह से पिछले दिनों में कुछ बारिस हुई है और मौसम चेंज हुआ है इसकी वज़ासे आलू में बीमारी सुरू हो जाएगी जो की पचेती जूलसा एक नाम से आप लोग जानते हैं यह जो बीमारी है फाइटो फितेरा इंफेस्टे किसान भाईयों को इस तरह से देखे जाएंगे आप जब खेत में जाओगे अपने पती की निचली सतों पर एक छोटा सा सूखा पन दिखाए देगा और उसकी चारो तरफ रूही जैसे पाउडर जैसा जमा हुआ दिखाए देगा और यब यह तेजी से आता है तो तने तक पूरा फैल जाता है और उसके बाद नीचे जो कंद लगे होते आलो में उसको भी परवावित करें के तुमें बीमारी के लक्षण नहीं दिखाए दे रहा है तो उसमें मैंको जेप का आप स्प्रे कर सकते हैं इसका परियोग आप 500 ग्राम पर त्येकर के हिशाब से 1500 से 200 ल पानी में मिलाके हमें इसका चार ग्राम पर ती लीटर पानी के हिशाब से हम इस प्रे कर सकते हैं गेती जुलसा भी अलू की एक दूसरी पर्मुक बीमारी है जिसकी वजह से आप देखते होंगे खेत में शुरुवाती वास्ता हो पत्ते पीले पढ़ जाते है और जो पत् तरह से सूख जाता है तो पत्यों में क्लोरोफिल की कमी होने की उजवा से पत्यों का बढ़वार भी रुख जाता है तरह तक सूच दे लगते हैं जिस वह से उत्पादन में नुक्सान हो के नियंतर के लिए हमें जब तक बीमारी नहीं आती है तो इसको मेंको जेब का सब्सक्राइब कर लिए जो भी फंगस आते हैं उसमें ग्रो निकर पाते हैं फैल निपाता है तो फिर अखेले मेंको जेब से काम नहीं कर पाएगे इसके साथ विरह में एक सिस्टमिक दवाई भी मेक्स करनी पड़ेगी तभी आ रहा है या कॉपर ऑक्सी क्लोराइट को भ अगर हम जो फपुन नासरी की बात कर रहा है मेंको जेब की अगर दस से बारा दिन के अंतराल पर इसका रिपीट इस पर हम करते रहे तो हमारे खेत में कोई भी तरह की बीमारी सुरुवाति में नहीं आ पाएगी लेकिन फिर भी मौसा में बहुत ज्यादा चेंज होता है तो इसको हमें प्रिकॉस ने रिच मतलए कोभी भी फपुन नासरी काम परियोग कर सकते हैं बीमारी आने से पहले ही उसका हम बचाओ के लिए हमें साइमेक्शनील प्रस मेंको जेब का एक इसमें आउस्टे करना चाहिए मैंने आपको बताए था कि 600 ग्राम परतिय कड़ के सूख के इसको नियंतर करने के लिए कौपर ऑक्सी क्लोराइड बहुती अच्छा इक उत्पाद है जिसका हम परियोग करके इसको नियंतर कर सकते हैं डाइग्राम परति लीटर पानी के खेत में जिस फसल में लगता है आप सुरवाती होस्ता में देखेंगे आलू की फसल म जब इस तरह से पत्ता दूर से अगर आपको लाइन पर एक दो पेड इस तरह के दिख रहे हैं तो इसको उखाड के खेट से बाहर फैक दें दूसरा इसको फैले से बचाने के लिए आपको कीट नासी का परियोग करने सबसे सुरक्षिद रसायन है इमीडा क्लोरपीड इस को आप देखते होंगे जब हम स्टोरेज करने जाते तो अलू के अंदर हो छेट करके पूरा अलू सड के खराफ होने दीमक की भी कुछ चेत्रों में सवस्य आती है तो जो जमीन के अंदर वाले की जितने भी है जो मैने आपको तीन मेजर नाम बताए इसके कंट्रोल करने क सबसे बढ़िया है कि जब भुवाई के समय हम आलू करने जा रहे हैं उस टाइम हमें फिप्रो नील ग्रेनूल में आता है आठ से दस किलो परती एकर के इसाब से जब हम लास्ट को खात की डालता है उसमें मिला के परियोक करें तो जमीन सबंदी की वापिंगे की जो बहु नुक्सान देखने को मिलता है तो इसको नियंतर करने के लिए आपको जरूर इस्प्रे करना चाहिए जो कि तायम इदवग्जाम एक टेक्निकल है 25 उसका परियोग एक ग्राम एक लीटर पाने के इसाफ से या 100 ग्राम परतीय करके इसाफ से स्प्रे करना चाहिए सही समय पर अगर हम बात करें तो कोई भी कीट नासी का परियोग प्रेयोग शही मात्रा में यहीं करते हैं तो रिजल्ट लता हुष्षे म्सचार आपको मिलेंगे और बिमारी Allen हम इसरा आने से पहले कोई वी थाफुन नासी का परियोग्ग करेंगे तो इसस से बीमारी दो दो से लिए जित हो